तो हेलो गाइस केसे हैं आप आज के इस वीड़े पर मैं आप लोगों दिखाने वाला हूँ टॉप तरी चीपेस्ट एंड्रोड स्मार्ट वाच जिसके अंदर आप पब जी जैसी बड़ी गेम को भी लिटरली केल सकते हो जी हैं गाइस मैं सही बोल रहा हूँ आप पब जी क लेएख ने के लिए मिलती है वो सभी चीजे इस स्मार्ट वॉच्च के अंदर अवेलेबल है तो आपको कैम्रा भी मिलती है तो अगर आप लोगों को इस स्मार्ट वॉच्च की प्राइस के बार में पता करना है तो इस वीड़ो को शूरू से लेकर एंट तक देख लेना म वीडियो को एंड पर मैं आप लोगो की स्मार्टफोन की प्राइस बताने वाला हूँ एंड आपको लिंक पी प्रोवाइड करूँगा आपको यह स्मार्ट वॉचे कहां मिलने वाली है तो अगर आप लोगो इस चैनल पर नए हो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक् के बारे में डिस्प्ले के अंदर यहां पर आप दे सकते हो 2.86 इंच की AMOLED डिस्प्ले मिलती है जिसका रेजल्यूशन होने वाली है 480 इंटु 640 पिक्सल्स की एंड राम एंस्टोरज के अंदर आपको 3GB राम मिलती है 32GB स्टोरज के साथ भी आती है एंड बैटरी के बरे में बात करेंगे तो 2700 डमेज की आपको बैटरी बैकप है जो काफी बढ़िया है एंड लिटरली स्मार्ट वाच के अंदर आप सिम भी डाल सकते हो इस स्मार्ट वाच में आपको नैनो सिम डालने का ऑप्शन है जो 4G LTE उने वाली है एंड 3G एंड 2G भी आपको अवेलेबल है एंड गाइस इस स्मार्ट वाच के अंदर आपको चोटा सा कैमरा भी मिलती है 5 मेगापिक्सल का एंड यह जो एंड्रोड एंड यह जो ओपरेटिंग सिस्टम इसकी वह आप लोगों को एंड्रोड 7.1.1 में चालती है एंड जो प्रोस्टर है मीटेक MT6739 की आपको चिप्सर देखने के लिए मिल जाती है इस स्मार्ट वाच के अंदर यह जो स्मार्ट वाच है वाटर प्रूफ आने वाली IP67 रेटिंग है और वाइफाई भी सपोर्ट करती है और Bluetooth भी आपको देखने के लिए मिल जाती है आपको स्मार्ट वाच के अंदर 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 आपको स्मार्ट वाच आपको वहां पर आपको इस smartwatch के जो भी specification आपको मिलती है वो सब भी specification आपको available होगा so guys अब हम बात करेंगे next smartwatch के बरमें so guys अब हम बात करेंगे number 2 smartwatch के बरमें so guys इस smartwatch का नाम है TicWatch C2 so बात करेंगे smartwatch की highlighted specification के बरमें So guys, डिस्प्ले में यापर आप देश सेकते हैं 1.3 इंच की AMOLED डिस्प्ले मिलती है, जिसका रिजोलुशन होने वाली है 360 x 360 पिक्सल्स की, और राम एंस्टोरज के अंदर आपको 4GB राम है, 512 MB के आपको स्टोरज देखने के लिए मिलती है, प्रोसेर में भी आपको Qualcomm Snapdragon की Wear 2100 की जिपसेट है, जो काफी अच्छा प्रोसेर है, जो इस स्मार्ट वाच के अंदर लगी हुए है, और बैटरी कैपेसिटी के बारे में बात करेंगे, तो 400 mH के आपको बैटरी कैपेसिटी मिलती है, जो आपको दो दिन तक आराम से बैटरी लाफ देने वाली है, और waterproof रेटिंग के साथ आती है, IP68, और connectivity के अंदर आपको Bluetooth 4.1 है, और Wi-Fi भी अवेलेबल है, सेंसर के बारे में बात करेंगे, तो आपको एसलोर मीटर मिल जाती है, जैरोस्कोप है, हार्टरेट सेंसर है, और आपको GPS भी मिलती है, वाच ट्रैप में आपको genuine leather है, जो 20 mm में बनी हुई है, और operating system के बारे में बात करेंगे, तो आपको Google की Wear OS देखने के लिए मिलती है, जो काफी अच्छा है, और इस smartwatch के आपको official website भी मिलती है, जहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती है, इस smartwatch की pricing and detailed specification, जो भी आप चाहते हो, सब खुछ आपको इस smartwatch की website में देखने के लिए मिल जाती है, एक official website है, जहांपर आप इस smartwatch की बारे में तो बहुत अच्छे जानकारी ले सकते हो, बात करेंगे नेक्स smartwatch के बारे में, यह जो smartwatch है, यह आपकी पसंदीदा ब्रैंड की तरफ से Xiaomi MI Band 8, बात करेंगे इस smartwatch की डिस्प्ले के बारे में, 1.62 इंच के आपको AMOLED डिस्पे मिलती है, जिसका resolution होने वाली है 192 x 490 pixels की, इंच के बारे में बात करेंगे तो detachable silicon strap है, जिसका width आपको 22 mm की होने वाली है, एंच 132 x 220 mm की adjustable length मिलती है, फीचर के बारे में बात करेंगे तो काफी सारे फीचर है, 5ATM rating है, real time heart rate monitor है, 24 x 7 की आपको blood oxygen level monitor मिलती है, sleep tracking है, stress monitor है, sports tracking है, VO2 max है, एसी काफी सारे फीचर आपको smartwatch के अंदर देखने के लिए मिलती है, and sports mode की बारे में बात करेंगे तो आपको outdoor run, indoor run, outdoor walk, indoor walk, outdoor cycle, indoor cycle, एसे आपको more than 140 plus आपको sports mode मिलती है, जो आपको MI fitness app के अंदर available होगा, लेकिन इस app के अंदर जो भी fitness mode है, मतलब sports mode है, वो काफी सारे ऐसे modes है, जो repeated है, मतलब बस नामी चेंज है, बाकी सब हो ही है, and sensors के बारे में बात करेंगे तो PPG optical heart rate sensor है, SPO2 sensor है, 3 axis azalormeter है, and rotor vibration motor है, मतलब आपको watch के अंदर एक चोटा सा vibration motor भी available है, connect duty के बारे में बात करेंगे, तो Bluetooth 5.1 है, and comfortable with Android 6, Android 6 के जो उपर जो version है, वो सब के comfortable, मतलब comfortable है, and Android में चला सकते हो, and iOS भी support करेंगा, iOS 12 Plus है, जो battery के अंदर बारे में बात करेंगे, तो 190 mAh के battery backup है, जो brand बोलते है कि ये 15 दिन तक आपको last करने वाली है, मतलब 15 दिन तक आराम से चलेगा, एक full charge करने में, and color आपको black and gold में दो, available है, dimension के परवे में बात करेंगे, तो 48 x 22.5 x 11 mm की dimension है, इस smart watch की, weight आपको 24 gram होने वाली है, with strap, मतलब 14 gram without, 14 gram आपकी watch की gram होने वाली है, 10 gram strap की है, so ऐसे आपको specification देखने के लिए मिल जाती है, and अगर आप चाते हो, smart watch की pricing and detailed specification आपको smart watch की official Xiaomi website में मिल जाती है, जाके check out कर लेना, so अब हम बात करेंगे, इस तीनो smart watch की pricing के बारे में, so यह तीनो smart watch आपको 2000 से लेके 4000 की बीच में मिल जाएगा, अगर आप लोगों को link चाते हो, description में मिल जाएगा, जाके direct check out कर सकते हो, and अगर आप लोगों को इस वीडियो में कोई भी पसंद आए तो वीडियो को like करके channel को भी subscribe कर देना, मैं आप लोगों मिलता हूँ next वीडियो पे, तब तक के लिए joy हिन होने मातरा,